नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस नए वीडियो में। बात करने वाले हैं बिहार परिचारी भर्ती 2023 को लेकर जो एक बहुत ही बड़ा बदलाव हो गया है। आप सबको पता है कुछ दिन पहले जो एक वैकेंसी निकाली गई थी और इस वैकेंसी का आप लोगों ने फॉर्म जो है इस वेबसाइट से फिल किया था और ये विभाग जो था department of science and technology यानी डीएसटी विभाग में वैकेंसी निकाली गई थी और परिचारी की पोस्ट थी, दसवीं पास पे वैकेंसी निकाली गई थी। परिचारी का मतलब हो गया फ्रेंड्स ग्रुप डी टाइप की वैकेंसी और ये वैकेंसी परमानेंट जो है निकाली गई थी कि ये सिलेक्शन होगा तो परमानेंट यहाँ पे जॉब करना होगा आपको। सैलरी का जो लेवल था वो लेवल यहाँ पे वन आपका था और ये लेवल वन का मतलब हो गया लगभग पच्चीस हज़ार के आसपास सैलरी आपको यहाँ पे बनेगी। तो इस भर्ती प्रक्रिया को लेकर जो है बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। आप में से काफ़ी सारे बच्चे पूछ रहे थे कि हमने फॉर्म फिल किया, अभी तक जो है इसका मेरिट नहीं जारी हुआ। देखिए इस भर्ती में ना सिलेक्शन प्रोसेस जो था वो नो एग्जाम के बेस पे था। नो एग्जाम का मतलब ये फ्रेंड्स कि आपके दसवीं में जो मार्क्स थे ना उसके बेस पे जो है आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला था, यानी जो है मेरिट के बेस पे यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला था। आप लोग फॉर्म भर दिए और उसके बाद से तुरंत जो है मेरिट लिस्ट बनता और आपका सिलेक्शन हो जाता। लेकिन जो है अब इस भर्ती को लेकर बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। क्या बदलाव किया गया तो मैं आपको दिखा देता हूँ नोटिफिकेशन, ताकि आपको जो है समझ में आ सके कि क्या बदलाव किया गया। देखिए ये जो है पुराना नोटिफिकेशन है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि ये भर्ती जो है देख रहे हैं अक्टूबर नौ सितंबर अक्टूबर में जो है फॉर्म भरे गए थे। आप सबको पता ही है, मैंने फॉर्म भी भर के बताया था आप लोगों को कैसे फॉर्म को भरना है। ऑनलाइन मोड में जो है कार्यालय परिचारी के भर पदों पर भर्ती निकाली गई थी और ऑनलाइन मोड में आप लोगों ने फॉर्म को भरा था। दो सौ अड़तीस पदों भर्ती थी और यहाँ पे इकहत्तर पद जो है महिलाओं के लिए आरक्षण था और पाँच परसेंट स्वतंत्रता सेनानी के लिए यहाँ पे और दिव्यांग के लिए यहाँ पे जो है जो है रिजर्वेशन था। और इस भर्ती में आप लोगों ने फॉर्म भरा था, काफ़ी सारे बच्चों ने फॉर्म भरा था, कोई भी फी नहीं लगा था फॉर्म भरने के लिए। और यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसेस था वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। चयन प्रक्रिया जो है आपके जो दसवीं में यानी मैट्रिक में जो भी प्राप्तांक जो है प्रतिशत के आधार पर मेधा सूची तैयार की जाएगी, इसके बेस पे आपका सिलेक्शन था। लेकिन जो है सरकार ने इस बार क्या किया हुआ है, इसमें बदलाव कर दिया। देखिए ये नया नोटिफिकेशन है, पंद्रह मई 2023 के डेट में जो है एक नया नोटिस जारी किया गया है, जिसमें ये बताया गया है कि अब जो है हम एग्ज़ाम लेंगे। अब एग्ज़ाम किसका होगा, क्या दोबारा से ऑनलाइन शुरू होगा, ये सब चीज़ हम यहाँ पे जानेंगे। देखिए यहाँ पे ये चीज़ बताया गया है कि निर्देशानुसार उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग बिहार पटना के क्षेत्रीय कार्यालय में कार्यालय परिचारी के रिक्त पदों पर नियमित नियुक्ति हेतु विज्ञापन संख्या जीरो टू स्लैश दो हज़ार बाईस। तो विज्ञापन संख्या मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए जीरो टू स्लैश दो हज़ार बाईस यहाँ पे विज्ञापन संख्या आप यहाँ पे देख सकते हैं, विज्ञापन संख्या जीरो टू स्लैश दो हज़ार बाईस। तो इसी विज्ञापन संख्या के बारे में ये लोग जो है क्या कह रहे हैं यहाँ पे देखिए, समझिए पहले, अच्छे से समझ लीजिएगा ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि संबंधित शुद्धि पत्र की प्रति सॉफ्ट कॉपी सहित प्रकाशनार्थ प्रेषित किया जा रहा है। अतः अनुरोध हो कि संलग्न विभाग प्रेस विज्ञप्ति को दो प्रमुख राष्ट्रीय समाचार हिंदी एवं दो प्रादेशिक समाचार हिंदी के आगामी अंक निश्चित रूप से प्रकाशित करेंगे। तो ये बोल रहे हैं कि हम जो है यहाँ पे शुद्धि पत्र जारी कर रहे हैं इस भर्ती को लेकर, इस भर्ती विज्ञापन संख्या को लेकर, जिसमें जो है समाचार पत्रों में जारी किया जाएगा। अब विषय क्या है यहाँ पे, विषय समझिए। देखिए यहाँ पे बोला जा रहा है कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी बिहार विभाग बिहार पटना अंतर्गत कार्यालय परिचारी के पद पर नियुक्ति हेतु प्रकाशन विज्ञापन संख्या इतना के आलोक में तेईस नौ दो हज़ार जो है बाईस से इकतीस दस तक ऑनलाइन आवेदन प्राप्त किया गया था। ऑनलाइन आवेदकों आवेद आवेदनों की समीक्षा के दौरान ऑनलाइन आवेदन के में अंतिम त्रुटि परिमार्जन हेतु इतना से इतना तक समय दिया गया था। कुल जो है तीन लाख छियालीस हज़ार सात सौ सतहत्तर आवेदन प्राप्त हुए थे। अब देखिए टोटल जो वैकेंसी थी वो दो सौ अड़तीस थी, अड़तीस। देखिए अब कितना आवेदन प्राप्त हुए तो तीन लाख छियालीस हज़ार बच्चों ने जो है फॉर्म भरा इतने पद के विरुद्ध। और यहाँ पे बताया गया कि इतना से इतना तक आप लोगों ने फॉर्म भरा, इतना से इतना तक करेक्शन हुआ था फॉर्म में जो भी गलती किए थे। अब यहाँ पे बोला गया है कि ऑनलाइन प्राप्त आवेदकों की समीक्षा में यह पाया गया कि ऑनलाइन आवेदन के आधार पर मैट्रिक के प्रमाण पत्रों के आधार पर तीन गुना सर्वोच्च अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों की सूची तैयार करने में कई प्रकार की कठिनाइयाँ है। साथ ही तीन गुना सर्वोच्च अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों की सूची तैयार करने के लिए न केवल भौतिक रूप के से प्रमाण पत्रों की मिलाना होगा, बल्कि समर्पित कर प्रमाण पत्र सत्यापित करके पहले संबंधित बोर्ड से सत्यापन करना भी होगा। इस प्रकार सत्यापन कराया जाना जो है वर्षों तक चलने वाली प्रक्रिया हो सकती है। मतलब ये कह रहे हैं कि जो यहाँ पे प्रक्रिया हमने बताया था फॉर्म सिलेक्शन का, उसमें जो है वर्षों तक समय लग जाएगा। ये लोग मैट्रिक का प्रमाण पत्र सत्यापित करने में वर्षों समय लग जाते हैं। तो इसको लेकर ये लोग कह रहे हैं कि उपरोक्त के उपरोक्त के आलोक में ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने वाले अभ्यर्थियों का चयन लिखित परीक्षा के आधार पर किए जाने का निर्णय लिया गया है। यानी जो वैकेंसी नो एग्जाम के बेस पे था, मेरिट के बेस पे था, अब जो है उसमें बोला जा रहा है कि अब जो है हम लिखित परीक्षा जो है के आधार पे आपका जो है हम सिलेक्शन करेंगे। उक्त लिखित परीक्षा के नियोजन हेतु बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना को प्राधिकृत किया गया है। यानी बीएसएससी के माध्यम से जो है यहाँ पे अब जो है बिहार कार्यालय परिचारी की जो वैकेंसी निकाली गई थी, तीन लाख समथिंग बच्चे जो है फॉर्म भरे थे, अब उनको जो है रिटन एग्जाम देना होगा। तो उनके लिए बहुत ही अच्छा खुशखबरी है, जिनका परसेंटेज कम था और वो लोग फॉर्म को भरे हैं, तो जिनका परसेंटेज कम था उनको जो है रिटन एग्जाम से अब गुजरना होगा। मतलब सबको गुजरना होगा, भले परसेंटेज कम है या ज़्यादा है, लेकिन अगर मेरिट बेस पे होता तो परसेंटेज वालों का सिलेक्शन यहाँ पे होने का चांस ज़्यादा था। लेकिन अब जो है जिनका अच्छा मार्क्स आएगा रिटन एग्जाम में उसको यहाँ पे सिलेक्शन होगा। अब यहाँ पे देखिए चयन प्रक्रिया बदल दिया गया है। बोला गया कि प्राप्त आवेदकों के आलोक में अभ्यर्थियों की लिखित परीक्षा का आयोजन बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना द्वारा किया जाएगा। लिखित परीक्षा का प्रश्न मैट्रिक अथवा समकक्ष स्तर की होगी, वस्तुनिष्ठ एवं कुल पंचानवे अंकों की होगी। सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ होंगे, यानी जो है पंचानवे मार्क्स के आपके जो यहाँ पे क्या होंगे, वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। और सभी प्रश्न जो है आपका यहाँ पे जो है मतलब एक अंक के होंगे, यानी सौ अंक लगभग मिलेगा। पाँच अंक किनको मिलेगा, देखिए जो लोग पहले से ही इस विभाग में काम कर रहे हैं संविदा के तौर पे, यानी कुल जो है सौ प्रश्नों का होगा, अभ्यर्थी द्वारा प्राप्त अंकों का इतना से गुणा कर यहाँ पे बताया गया लिखित परीक्षा के बारे में। तो ये जो है अब बी एस एस सी जो है इसको कंडक्ट करेगा और बी एस एस सी जो है क्या करेगा, इसमें जो है आप लोगों का एग्ज़ाम लेगा। तो जो भी बच्चे फॉर्म भरे थे उनके लिए जो है सुनहरा अवसर है, उनको जो है यहाँ पे अब रिटन एग्जाम के बेस पे सिलेक्शन होने वाला है। आप ये पढ़ सकते हैं, मैं इसे इस तरह से ऊपर नीचे कर देता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं सारी जानकारी जो है यहाँ पे बताई गई है। लेकिन एक चीज़ और, काफ़ी सारे बच्चे अब जो है क्या करेंगे, यहाँ पे जो है कंप्लेन करेंगे। मुझे पता है काफ़ी सारे बच्चे जो है इस विभाग को कंप्लेन करेंगे कि पहले आप लोग क्यों नहीं बताए कि हम रिटन एग्जाम लेंगे तो हम भी फॉर्म भरते। इस तरह के मैटर आ सकते हैं। तो हो सकता है कि जो लोग पहले से फॉर्म भरे हैं, ठीक है ना, उन सबका जो है रद्द हो जाएगा और शुरू से जो है एक डेट निकलेगा फॉर्म भरने के लिए बी एस एस सी के वेबसाइट पे। जी हाँ दोस्तों, बी एस एस सी की वेबसाइट पे कहीं हो सके कि पुराने वाले फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाए और जो है नया से फॉर्म भरवाया जाए और उसमें जो है रिटन एग्जाम का जो है नोटिफिकेशन जारी किया जाए। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं लिखा है, ये मैं आप लोग को एज्यूम करके बता रहा हूँ। लेकिन यहाँ पे ये बोला गया है कि आपको कोई फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं है। आप जो भी बच्चे फॉर्म भरे हैं पहले से, उन्हीं का जो है हम रिटन एग्जाम के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे जो है कॉल लेटर जारी करेंगे, Admit Card जारी करेंगे और वही लोग जो है क्या करेंगे, यहाँ पे एग्ज़ाम देंगे। अब नए बच्चे सोचेंगे कि जो लोग फॉर्म उस समय नहीं भर पाए थे, जिनको लगा था कि मेरा मेरिट नहीं जाएगा, मेरा मार्क्स कम है, वो लोग जो है अगर कंप्लेन कर देते हैं तो फिर ये भर्ती फंस जाएगी और उसके बाद से हो सकता है कि बी बी एस एस सी के द्वारा जो है नया नोटिस निकाला जाए और जो है आपका दोबारा से भर्ती प्रक्रिया शुरू किया जाए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये जो है भर्ती के लेकर जो है अपडेट आई थी, सोचा मैंने आप लोग को दे दूं। और यहाँ पे वही लोग जो है अभी फ़िलहाल बताया गया है कि वही लोग एग्ज़ाम देंगे जो पहले से फॉर्म भरे हैं। तीन लाख छियालीस हज़ार सात सौ सत्तर आवेदन प्राप्त हुए, इन लोगों का Admit Card जारी किया जाएगा रिटर्न एग्जाम के लिए। नया जो है आवेदन का यहाँ पे जिक्र नहीं किया गया, लेकिन हो सकता है कि कहीं हो भी जाए अगर कोई कंप्लेन कर दे तो।
उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, जैसे ही कोई अपडेट आएगा इस भर्ती को लेकर मैं आप लोग को अवश्य अवगत करूंगा, जैसे कि आज मैंने अवगत किया। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में जरूर शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।